हालो इस्टोंच वेलकम बेक टो आज चैनल स्टेडी वान क्लासेज दिस और मेंटर रोही सेंगर आज हम देख रहे हैं क्लास नाइन का चेप्टर नुबर फिफ्ट फंडामेंटर यूनिट अफ लाइफ मिन सैल का पार्ट थर्ड पार्ट वान इंटू हम अल्री कम्पीट कर चुके हैं एक छोटा सा डिस्केशन ले लेता हैं कि पार्ट वन इंटू में पढ़ा गया पार्ट वन में मैंने आपको सारे बेसिक्स बता हैं अबाउट सैंट ओके और आपको याद दो तुकर हमने डिसकर्स किया था कि प्लाजमा मेंबरें जो होती है इडिजा सलेक्टि प्लाइड मेंबरें इस तो अलाओ स्वेक्टिव मेंटेरियर तु इंसाइड आउटसाइड करें दी साथ मालब सबसे इंपोर्टेंट चीज़ करें अगर ये सेल है तो इन साइड एंड आउटसाइड मूवमेंट होगा मूमेंट होगा समय अंदर बहार दोनों तरफ मूम इंप्रूर्ट्न वह है यह टॉपिक अपने आप में इस तरह इंप्रूर्ट्न वह था कि इन दो सालों में सिबेसी नाय 쪽 ग्याश सिधा सिधा पूशना है 9th क्लास से है 10 तैंधалने लेक conservation पूश में ने पूश लिया क्योंकि कहीं छोटा साष्य ने रक्ता और सीबेजय कहीं से भी खुंश भी पूश सकती है So you have to remember each and everything You have to focus on everything Because everything is important for you Every content, every topics is important for you For exams आप इग्णार नहीं कर सकते हैं If you want to score good marks Then you have to learn everything तब जाके कही marks score होंगे जो dream देखने हैं आप 10th board का बच्पन से सुनने को मिलता था कि 10th board है 10th board है बस आ चुकिए 10th board अब 9th अगले साथ 10th है आपकी यह तो corona में निकल जाएगी पूरी 9th पता भी नहीं पड़ेगा आपको और हाफ निकल चुकी है बद्दा यह है कि आप कितनी importance दे रहे हैं पढ़ाई को आज की date में अभी पता नहीं चलेगा बड़ चैसे lockdown खतम हो जाएगा सब चीज़ा आपके सामने आएंगी तो inside moment जो हुआ है आउटर जो moment हुआ यह दो तरीके से होता है cell को क्या चीए या तो cell को चीए gas मतलब O2 और CO2 gas और water यह दो major component है जिसका exchange होता है cell के अंदर अब भई होगा तो आप खुछ सोचिए भगवान में सास लेने के लिए wind pipe दिया है और खाने के लिए food pipe दिया है भगवान चाहता एक ही pipe दे सकता था सोचीए बट नहीं दिया दोनों के functions अलग-अलग है that's why we have two different organs to perform a particular task we have separated individual wind pipe for the respiration and food pipe for the digestion हम खाना कहते तो food pipe से जाएगा वो है तो wind pipe से जाएगा we have two things, two different things same यहाँ पर बीज तो gas का जो transfer होता है cell के अंदर वो होता है diffusion के दूँ और water का जो transfer होता है वो होता है आपका osmosis के दूँ अब osmosis आपको confuse होने की ज़रूत नहीं है मैं ज़्यादा दूर की बात नहीं करना मैं बात करा हूँ आपके आस पास की साइंस को समझे आज पास को समझे आज पास को समझे साइंस automatic संगना है यह osmosis वर्ड आपने सुना है और अभी से नहीं आप 3-4 सालों से सुन रहें है मैं मालनी मैं आती है रोज टीवी पे और त्योर रिट का एड़ करके जाती है आरो लगा है आरो लगा है तो आर क्या था रिवर्स उक्या था और्स टीवर्स और और लेयर वह दो पता क्या लएक वो यामी पर्मेबल मेंब्रें ओके मतलब दो चीज देखिए आपने डिफ्यूजन क्या है गैसे का एक्सचेंज पर ध्यार रखेंच जो डिफ्यूजन है यह सॉलिड मीडियम लिक्विड मीडियम एंड गैस मीडियम तीनों में हो सकता है लेकिन ऑस्मोसिस सिर्फ और सिर्फ ल पर डिफ्यूजन लिखेंगे यहां पर दिफ्यूजन लिखिए यहां पर ऐस्मोसिस लिखिए क्योंकि अननेसेसरी मैं लिकूंगा देन टाइम वेस्ट होंकर आप बोलेंगे इतनी बड़ी बड़ी वीडियो देते हैं आप तो वीजबिस एकर गंड गंदे की आना तो यहां पे श्रमी पर्मेबल मैंबरेन इस रिकौइड यहां पे सैंु ऐसे पर यह मेंबरेने इस नौट रिकौइड यह दो चीज आज आई है कि अब बात करते हैं यह कि मुद्रा हमारा सब्कॉ union कब इस समय बहुत बाट करूंस का मतलब होता है सब्सक्राइब of transfer of water molecules, the process, osmosis is the definition of osmosis, okay, the process of transfer of water molecule from region of higher concentration to lower concentration, भाई ये तो हमने बात कर लिए scientific, अब थोड़े हो जाते हैं practical, अब थोड़े हो जाते हैं practical, scientific language बात कर लिए हमने की भाई, osmosis क्या है, water molecules का transfer, अब आप कुछ सोचिए, transfer कब होता है, transfer कब होता है, भाई सीरी सी बाते transfer कब होता है, आप एक गरीब को खाना देंगे, आपने खाने का transfer किया, क्यों, क्योंकि आपके पास ज्यादा था, तो आपने transfer कर दिया, अब मैं यहाँ पर transfer कर रहा हूँ, knowledge को, क्यों, क्योंकि मेरे पास knowledge as compared to use ज्यादा है, तो बंदब यह जो conversion होता है, transfer होता हमेशा high to low होता है, कभी भी low to high नहीं होगा, जो transfer होगा हमेशा high to low होगा, मैं आपसे ज्यादा जानता हूँ, that's why I am teaching you, आप उससे कम जानते हैं, तबी आप समझ में, कभी भी ध्यान रखेगा भरी बाल्टी से खाली बाल्टी भरी जाती ना कि खाली बाल्टी से भरी बाल्टी बरी जाती जो बाल्टी बरी होगी वही खाली को भरेगी खाली सा भरी नहीं बढ़ सकते तो वही चीजे मतलब हाई टू लो ओके तो मुमेंट हमेशा हाई टू लो सारी कंटेंट हमने जो अभी देखे उसका मोन मोटिव है ऑस्मोसिस और ध्यान रखेगा डिफ्यूजन के लिए बहुत जादा इंपॉर्टेंट में अगर सी बेसी में एक कुशन आ गया बोर्ड एक्जाम में मतलब वह इंपॉर्टेंट हो गया और उन्होंने यही पुछा कि गैस का ट्रांसफर कैसे होता सेल्स में तो सब किससे कैसे होता है डिफ्यूजन से अच्छा वही अगर पुस्ते पानी का कैसे होता है ऑस्मोसिस अब पैरलल वीडियो को पॉस्ट करके लिख सकते हैं चीजों को अब हम डिस्कॉस करेंगे सॉलूशन को पीस अच्छा है टॉट पीस अच्छा बंचेशन मट को किसी अनिमल सेल को किसी सॉलिशन में डाला तो क्या होता है तो अभी आपको अगर ध्यान रखना है तो solution क्या है तो मैं चोटा सा word यूज कर रहा हूं जो कि मैं chapter 2 में आपको बताऊंगा जो solution है आप बोल सकते हैं होमो genius mixture बस अब homogenius क्या है इसको भी समझ देगे homogenius का मतलब होता बहुत अच्छे से घुला सबसे best example है sugar in water अच्छे से घुल जाती है वो है solution यह चीज़ा नहीं अब जब solution होता है तो solution का दो चीज़ा होती है एक होता है solute एक होता है solvent यह हम पढ़ेंगे detail में don't worry बट फिर अब आ गया है तो कर लेजिए तोड़ा solute solvent जादा कुछ नहीं बोलूँगा इसको count करिए one two three four five six total six letters one two three four five six seven total seven letter बड़ा कौन है जल्दी बोल यह solvent है बस अगर आप से कोई पूछे कि solvent क्या होता है तो जो solution में बड़ी quantity बड़े amount में present है ज्यादा amount में present है वो कौन है solvent और जो कम amount में present है वो इत्ती बसन में पक्का तो सॉल्वेंट क्या है दो सब्स्टेंस विच इस प्रेजट इन लार्ज कॉंटिड़े और यह स्मॉल कॉंट अई हो इत्ती बसन में ठिक अब आए अपन टॉपिक पर हम बात कर रहेते है अब यहां पर हम सॉल्वेंट को लेंगे तो सॉल्वेंट को डिवीजन करने की क्राइटीरिया जो हमने यूज किये हैं बहुत थी कि ओके देखे सबसे पहला है हाइपो टोनिक सॉल्वेशन हाइपो ठिक फीर है आइसो फीर है आइपर आइस वास हाइपो आइसो हाइपर हाइपो टोनिक सोलुशन मैं इसको बाकी वर्ण रैट से लिख रहा हूं हाइपो टोनिक सोलुशन और हाइपर टोनिक सोलुशन ओके चलिए ज्यादा कुछ नहीं करना है बास सिंपल से चीज याद रखनी है हमारा जो कुश्चन है वाट हैपन वन अनिमल से इस पूट इन दा फॉलिंग सॉलिशन मानलों अनिमल सेatell को अपने हाइपो में दागा तो क्या होगा चलिया हाइपो पो में क्ाया हो रहें बास यहाँ पर में देके गाल रहेंगाँ पिचक रहें तो यहां पी होगा श्रिंक मैं अगर आप से कोई बोजे कि अइनिमल को किस में डालिए हाइपो टॉनिक में तो हाइपो टॉनिक में क्या हो जाएगा सेल फुल जाएगा अब यहां पे श्रिंक हो रहा है टाइसों में क्या होगा इसका मतलब होता है सेम मतलब कोई चेंज नहीं आने वाला आइसू का मतलब ध्यान रखेगा अब पढ़ेंगे आइसो टोप्स पढ़ेंगे आइसो बार पढ़ेंगे ठीक तो यह आइसू क्या है आइसू का मतलब होता है सेम इतिवासन में अच्छे से तो अब बात करते हैं ह रात आपने किश्मिश को भी गया शुबह तक किश्मिश क्या हो जाती एग स्वला फो्जातीरैं मतला वह सॉल्यूशन कौन सा सॉल्यूशन है है फोल्ध है क्या से समझाक है अपनने धेखियों एक्चो हमें क्या होता है इस्वजे से प्रिश्वार्ट होता है मान दीजिए एक यह विकर है और इसमिह वाटर और मैंने चोटी जी अब कुछ बताई यह रेजिन अंदर पानी ज्यादा है उसके बाहर रेजिन के बाहर पानी ज्यादा है मैंने क्या बदा था आपको ऑस्मोसिस जाद़ता से वह गवर 250 बार पानी जाद में चेँंट में और जार सिंट्वजब कर दो हो चाहिए वाया को कर से बद्द रिल्ल को शोलाप व्लструкयों नर्ट the medium of concentration where the concentration is higher outside the cell than the inside the cell बहार जादा है अंदर कम है तो मुमेंट कहां से होगा बहार से अंदर और जब बहार से अंदर आएगा तो श्वैल अब यहां पर concentration बराबर होगा आपने देखा किस्मिषकाइक लिमिट होती है उसके पाद फुल यहीं अजोल फोल होगी होता य rectangularine में सिंपल सी रैंजिल बोलूं तो मीडियम का कंसंट्रेशन हाइयर होगा और सेल का कंसंट्रेशन काम होगा तो मुमेंट हाइयर से लोवर होगा और यह हो जाएगा स्वालप आई बास अच्छे से यहाँ पे सेम है तो कोई चेंज नहीं आएगा कोई डिसकूशन तरीह उत अब जित्ता बाहर पानी उत्राएं अंदर पानी है किसमिश के अकॉर्डिंग उसकी दैसिदी के अकॉर्डिंग बात करते इसकी अब उल्टा केस कर देजे अब किसमिश को आपने क्या किया फुल गई थी उसको उठाया और धूप में रख दिया अब पानी किसके अंदर जाता है किसमिश के अंदर पानी क्या होगा इवोपरेट तो किसमिश क्या हो जाएगी सिकूर जाएगी तो रेजिन का साइस ऑटोमेटिक श्रिंग हो जाएगा तो हाइपर टोनिक सॉलुशन क्या है मीडियम का जो कंसेंट्रेशन है वो कम है और सेल क का कंसेंट्रेशन जो है वो हाई है जब कि यहां पे मीडियम और सेल दोनों ही इक्वल है तो अगर आप से कोई पूछे कि शोटर कि बाथ कर रहे हैं कि यहां पे बाहर है worms जादा है मीडियम में ज़्यादा है कि तो यहां पर फ्लो की बात कर रहे हैं तो फ्लो हाईयर टू लोगर जा रहे हैं यहां पर से में तो फ्लो होई रहा है और यहां पर अंदर हाईयर है बाहर लोगर मतलब यहां पर अगर मैं बोलू तो देखो ओसी आउसाइड दी सेल कंसेंट्रेशन ज्यादा है तो इंसाइड देखिए आउसाइड दी सेल कंसेंट्रेशन है कम इंसाइड दी सेल कंसेंट्रेशन है स्याधा तो अब फ्लोग कहा से होगा यहां तो वह आटोमेटिक श्रिंक हो जाएगा कुछ सोचिए आपने बैलून में एर ब्लो की साइज क्या होगा बड़ा और फूकेंगे जब फुल लिए आप हुआ कहा साइगी बैलून का अंदर से बाहर आएगी तो बैलून का साइज स्रेंग तो आप कुछ सुन्माय रिपोतोनिक है इसोतोनिक है हुपोतोनिक है श्रिपटोनिक है definition संव में यहाँपे क्या मीडिम का अंसंट्रेशन हाइद है और तो अश्वाल but in this case the concentration remains same outside and inside there is no change in the shape of the cell and if we talk about the hypotonic solution then the concentration inside the cell is higher than the concentration of the medium if the concentration inside the cell is higher as i told you that the movement will always occur when the concentration of cell is higher to the lower end and here the concentration is higher then it will move towards the lower end and the automatically it will decrease the size of cell so basically we have understand the concept of solution and this content is very important for the exams and for the practical purpose if you are going for the practicals in the chemistry then these words will help you a lot i hope you like it thanks for watching and stay with us thank you so much